Hello friends, welcome back to my channel. तो आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम लेकर के आए हैं kitchen के कुछ ऐसे हैक्स जो कि बहुत ही आसान है और हमारे बहुत सारे काम इजी से हो सकते हैं। तो देर ना करते हुए हम शेयर करते हैं आप लोगों के साथ में पहली tips. तो अगर हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और अपनों के साथ शेयर करना। तो क्या होता है, संतरे खाना तो सभी को पसंद होता है। संतरे इस तरह से छील लीजिए, क्योंकि संतरे के जो छिलके होते हैं इसमें इतनी अच्छी स्मेल आती है जिससे कि हमारे घर में जो बैड स्मेल होती है वो बहुत जल्दी से रिमूव हो जाती है। क्योंकि संतरा हमारा छिलका हो या संतरा हो, सभी चीज़ें बहुत ही कारगर होती हैं। तो इस तरह से देखिए छिलका हमने छील के तैयार कर लिया। अब इस छिलके को हम क्या करेंगे, संतरे को आप खा लीजिए। अगर जूस बनाना है तो आप छोटे बच्चों के लिए जूस भी बना सकते हैं। तो इस तरह से इसको देखिए छोटे-छोटे टुकड़े कर लेना है और इसको कहाँ पे किस तरह से यूज करना है आगे आप लोग देखते रहिए। तो पेपर से डालिए सुई में धागा, बहुत ही यूजफुल tips है, आप लोग एंड तक ज़रूर देखते रहिए। तो इसको जब सफाई कर लें उसके बाद में ये छोटे-छोटे टुकड़े जैसे सोफ़ा के नीचे हो गया और kitchen में हमारे, जैसे kitchen में बहुत ज़्यादा नहीं रखना है, बस डिब्बों के पीछे पीछे रख देंगे तो इससे हमारे kitchen में अच्छी सी एक स्मेल आती रहती है और इससे हमारा जो बैड स्मेल है वो बिल्कुल भी नहीं आती है। उम्मीद करती हूँ ये tips आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए अगली tips हमारी क्या है कि जैसे लहसुन हर घर में यूज होता है, इसका छिलका जो निकलता है उसको हम कचरा समझ करके फेंक देते हैं, लेकिन ये बहुत ही काम का होता है, इसको आप फेंकिए नहीं। तो इस तरह से देखिए थोड़ा सा हमने प्याज का छिलका ले लिया और थोड़ा सा लहसुन का छिलका। अब इससे हम क्या करेंगे, आप लोग सोच रहे होंगे इस छिलके का क्या यूज है, तो आप लोग देखते रहिए। तो एक ले लीजिए, कोई भी बड़ी दियाली ले लीजिए, जिसके अगर आपके पास दियाली नहीं है तो आप कोई कटोरी ख़राब ले सकते हैं, उसी में इस तरह से डाल दीजिए। क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है इस समय, मौसम चेंज होने की वजह से घर में मच्छर बहुत हो जाते हैं, जिससे कि हम केमिकल डालते हैं तो उससे नुकसान होता है, बच्चों को भी खतरा होता है। तो इस पर थोड़ा सा हम ऑलिव ऑयल डाल देंगे, सरसों का तेल डाल दें या कुछ भी डाल दें, कोई भी ऑयल डाल सकते हैं। वैसे सरसों का तेल सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। थोड़ा सा इस पर हम डाल देंगे कपूर का टुकड़ा और नीम की पत्तियाँ थोड़ी सुखाई रखी थी वो भी मैंने तोड़ के डाल दी। अब इस तरह से इसको जला देंगे। जलाने के बाद में आप इसको कमरे में रख देंगे, तो उसके बाद में थोड़ी देर जलने के बाद में इसको हम जो है बंद कर देंगे, बुझा देंगे। उसके बाद इसका जो भी धुआँ होगा इससे हमारे घर के सारे मच्छर भाग जाएंगे, एक भी मच्छर हमारे घर में नहीं रहेगा और ये कोई नुकसान भी नहीं करेगा। और ये बहुत अच्छा है नुस्खा, एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करना। तो इस तरह से देखिए पूरे कमरे में, कमरे को बंद कर दीजिए और इसको जलते रहने दीजिए, इससे हमारे मच्छर बिल्कुल चले जाएंगे।
उम्मीद करती हूँ ये भी tips आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। अब दवाई के रैपर तो सभी के घर में होते हैं, बर्तन धुलना सभी के लिए बहुत ही डिफ़िकल्ट लगता है और बहुत ही कठिन होता है। तो कभी कभी जब कुकर जल जाए या तवा जल जाए तो उसको हम धुलने के लिए क्या करेंगे, ये जो दवाई का रैपर होता है इसको ले लीजिए और इस तरह से थोड़ा सा पानी डाल करके इस तरह से घुमा देंगे तो जितना भी जला हुआ, चाहे जितना जला कुकर हो, आप तुरंत चुटकियों में साफ़ कर सकते हैं। तो देख सकते हैं थोड़ी सी साबुन लगा दीजिए या जो भी आप यूज करते हैं उसको ले लीजिए और इस तरह से लगाने के बाद में आप देखेंगे आपका कितना भी जला हुआ कुकर एकदम साफ़ हो जाएगा, बिल्कुल भी हमारा गंदा नहीं रह जाता। तो चलिए हम धुल के दिखाते हैं किस तरह से हम इसको साफ़ कर सकते हैं। और ये रैपर हमारे जब सभी के घर में मिलते हैं और इनको हम कूड़ा समझ के फेंकते हैं, लेकिन ये हमारे बहुत सारे ऐसे काम हैं जिनको आसानी से कर सकता है। तो देख सकते हैं हमारा कुकर एकदम चमक गया है। जैसे तवा पे पराठे बनाओ, पराठे बनाने के बाद में जो जल जाता है उसको भी आप इसी रैपर से साबुन लगा दीजिए। उसके बाद में थोड़ा सा रब करेंगे और हमारा तवा एकदम चमक जाएगा। बिना मेहनत के, कोई भी मेहनत नहीं, हमको रगड़ना नहीं पड़ेगा और ना मेहनत करनी पड़ेगी। तो ये भी tips आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगी। जैसे चाय का बर्तन हो गया, जैसे जल जाए, उसको भी आप इस दवाई के रैपर से साफ़ कर सकते हैं। छोटी छोटी tips होती हैं लेकिन ये हमारे बहुत ही काम की होती हैं। इनको हम एक बार ज़रूर यूज करें, यूज करके देखेंगे तो आपका काम बहुत ही आसानी से हो जाता है। हर किसी के साथ में ऐसा होता है। तो चलिए अब हम धुल के दिखाते हैं कितनी आसानी से हमारे ये जो हमारे कठिन बर्तन होते हैं वो हम आसानी से चुटकियों से साफ़ कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए धुल के कितना अच्छे से क्लीन हो गया है। तो चलिए अगली tips हमारी क्या है, और ये हमारे जो रैपर हैं एक बार में ख़राब नहीं होते हैं, इसको आप रख दीजिए, डेली यूज कर सकते हैं। ये कम से कम एक हफ्ते तक ये रैपर हमारा एक रैपर चलेगा, जिससे हम कुकर है, कढ़ाई है और अपना जो चाय का फ्राईदान है उसको भी हम कर सकते हैं। तो जैसे क्या होता है, हम लहसुन छीलते हैं, लहसुन छीलने के लिए अब नया लहसुन आ गया, इस समय छीलने में थोड़ा सा दिक्कत होती है, पुराना लहसुन तो आसानी से छिल जाता है। इसके लिए आप क्या करिए, एक सेफ्टी पिन ले लीजिए और जो पीछे का हिस्सा होता है सेफ्टी पिन का, उसमें ये हम थोड़ा सा लगाएंगे और उसके बाद में इसको ऊपर से थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो ऊपर का जब टूट जाता है तो लहसुन हमारा आराम से छिल जाता है। उम्मीद करती हूँ ये भी tips आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। जो ऊपर का गोल वाला हिस्सा होता है उसी में फंसा करके इसको तोड़ेंगे, लहसुन आसानी से छिल जाएगा, क्योंकि लहसुन छीलना बहुत ही कठिन लगता है। तो चलिए अगली tips हमारी है लहसुन को ही लेकर के। तो इस तरह से हम छः सात कली लहसुन ले लेंगे, छिल बिना छिलका हटाए। इस तरह से लेने के बाद में अब इसको हम किसी भारी चीज़ से इसको थोड़ा सा हम प्रेस कर देंगे कि ताकि इसके सारे गुण हमारे आ सके। तो इस तरह से छिलके के सहित इसको हमने तोड़ के तैयार कर लिया है। बहुत ज़्यादा इसका हम पेस्ट नहीं बनाना है, बस मोटा मोटा कूट लेना है। आप कोई भी फ्राईदान ले लीजिए, चाहे तो कोई भी जैसे जिसमें आप तेल गरम करते हो उसमें डाल दीजिए थोड़ा सा सरसों का तेल, एक दो चम्मच डाल दीजिए। उसके बाद में आप गैस चला करके उस पर रख दीजिए। अब ये तेल हमारा किस लिए हम बना रहे हैं तो आप लोग देखते रहिए।
अगर वीडियो हमारी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना और शेयर ज़रूर करना। तो इस तरह से देखिए इसके लो फ्लेम पे पकाते हुए, चलाते हुए पका लेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अच्छे से पक जाने के बाद में अब चलिए इसको हम गैस बंद करने के बाद में इसको हम निकाल लेते हैं और इसको ठंडा नहीं करना है, गर्म ही कोई भी सूती कपड़ा ले लीजिए या रुमाल ले लीजिए और उसमें इस तरह से ये जो हमारा लहसुन है सारा निकाल लीजिए। अब ये गुनगुना लहसुन रहेगा तो ये हमारा लहसुन का छिलका भी हमारे बहुत काम आएगा और ये हमारा तेल भी बहुत ही गुणकारी बनके तैयार हो जाएगा। कभी-कभी क्या होता है, हमारे तलवों में जलन होने लगती है, तलवे हमारे दर्द करने लगते हैं, दिन भर चलते चलते तलवे में दर्द हो शुरू हो जाता है और ये एड़ियाँ भी दर्द होती हैं। सभी के साथ में ये ऐसा होता है कि एड़ियाँ कभी-कभी इतना ज़्यादा दर्द होने लगता है कि हमसे चला भी नहीं जाता। तो इस तरह से ये जो पोटली बना करके रखे हैं, इस पोटली से आप अपने तलवे की सिकाई करेंगे तो जितनी भी दर्द है ये बहुत जल्दी रिमूव करेगा, क्योंकि जो हमारा लहसुन होता है इसमें एंटीबैक्टीरियल होता है जिससे कि हमारे शरीर के दर्द को बहुत जल्दी रिमूव करता है। तो इस तरह से लगाने के बाद में इस अंगूठे की सहायता से थोड़ा-थोड़ा ये तेल जो इतना जितना होता है उसको हम धीरे-धीरे मालिश करेंगे तो हमारे जो ये एड़ी की दर्द है ये बहुत जल्दी सही हो जाती है। ना हमें ऐसे हमें प्लेन पेन किलर खानी पड़ती है जिससे कि हमें नुकसान भी हो सकता है। और इस तरह से छोटी-छोटी tips अपना करके हम अपने पैसे भी बचा सकते हैं और अपने जो है शरीर की दर्द भी गायब कर सकते हैं। अब ये तेल हमारा बहुत ही अच्छा है, इसको आप किसी चीज़ में छान करके रख लीजिए और इसको आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कभी-कभी होता है हमारे पैरों की पिंडलियाँ दर्द करने लगती हैं, चाहे बड़े हों या बच्चे हों, किस, किसी के भी साथ ये होता है आजकल हर किसी के साथ में। तो इस तरह से तेल लगा दीजिए, पहले गुनगुना तेल ही लगाना है, हल्का सा गुनगुना कर लीजिए। उसके बाद इस अंगूठे की सहायता से इस तरह से रिमूव मतलब करते हुए इसे हम मालिश करनी है। मालिश करने के बाद में आप देखेंगे आपके पैरों की दर्द जितनी भी होगी वो बिल्कुल भी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि सरसों का तेल है और लहसुन है, इसमें इतने सारे गुण होते हैं जो हमारे पैरों के दर्द को बहुत जल्दी कर देता है। जैसे कभी-कभी नशे में, नसों में खिंचाव आ जाते हैं। तो चलिए अगली tips हमारी है कि हम सुई में धागा, आजकल देखा जाता है हर किसी के साथ में ये होता है, चाहे तो कोई दिक्कत हो या ना हो, फिर भी हमें धागा डालना बहुत ही कठिन लगता है। तो इस तरह से कोई भी आप छोटा सा टुकड़ा कागज़ का ले लीजिए और इस तरह से इसको फोल्ड कर लीजिए, जिस तरह से मैंने इसको फोल्ड किया है। अब धागे को इस के बीच में देखिए इस तरह से रख देना है और रखने के बाद में इसको कागज़ को फिर से फोल्ड कर देना है। अब ये कागज़ जो होता है ये थोड़ा टाइट होता है, ये हमारे सुई के अंदर बहुत जल्दी से अच्छे से पहुंच जाता है। तो इस तरह से देखिए धागे को सुई को इसमें डाल देंगे, सुई में धागा, ये जो हमारा कागज़ है, कागज़ डालने के बाद में आप देखेंगे जो धागा है उसको हल्के हाथों हाथों से खींच लीजिए, उसके बाद कागज़ अलग कर लीजिए। आप देखेंगे आपका धागा बहुत जल्दी पड़ जाएगा, क्योंकि चश्मा लगा हो या ना लगा हो फिर भी आप ये हमारी दिक्कत होती है कि सुई में धागा डालना बहुत ही कठिन होता है। तो इस तरह से डालेंगे तो आपका धागा बहुत चुटकियों में पड़ जाएगा और आपका काम भी आसानी से हो जाएगा। तो आज की tips हम यहीं पे एंड करते हैं। अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक करना और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना। और हाँ, आप लोग वीडियो कहाँ कहाँ से देख रहे हैं, किस गांव किस शहर से, मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें।